हेलो फ्रेंड वेलकम टू माई चैनल कैसे आप सब उमीद करते आप सब बड़ी आओंगे तो स्टाट करते हैं आज का लोग तो आज का लोग है रैसिपी व लोग तो आज हम बनाएंगे पुलाव और पुलाव की ही रैसिपी दीखाएंगे तो यहां पे हमने कुकर चडा लिया है और कुकर में टेल डाल लिया है और यह खड़े मसाले निकाल लिये हैं यहां पे कसूरी मेथी वैसी मेथी, सुखी मेथी, norai ji काले मेर्च, लॅग और साबुद धनिया, और लाल मेर्ची साबुद वाली तो ये खड़े मसाले निकाल लिए और इदर कुकर में डाल लिया था तेल तो तेल गरम हो गया था उसके बाद हमने सोयविन की बड़ी डाल ली थी जो पहले से बिगा के रखी हुई थी हमने तो उन्हें हलका हलका कर लेते हैं फ्राई तो यहां पे फ्राई कर रहे हैं सो अब इनकी बड़ी को और चावल मैंने बिगा के रखे हुए थे तो उन्हें अच्छे से वोस कर लेते हैं तब तक बड़ी फ्राई हो रही हैं तो यहां पे चावल तब तक दूल के रख लेते है बिगा दिये थे थोड़ी देर पहले 15-20 मिनट पहले बिगा दिये थे मैंने तो अब यहां से यहां पर चावल अच्छे से साफ कर लिए हैं दोके और तब तक हमारी बड़ी भी फ्राई होगी होगी तो ने चेक कर लेते हैं तो यहां पर देखो हलकी हलकी सुनहरी ब्राउन होने लगी है बड़ी तो यहां पर निकाल दी है ज्यादा डार्क ब्राउन नहीं करने हलकी हलकी ही फ्राई करने हैं यहां पर फिर हमने बड़ी निकाल दी फिर उसके बाद इसी कुकर में ही हम छोंक देंगे पहले बड़ी न निकाल लिए और छोंक मैंने काटके तयार करके रखा हुआ है बस इसके बाद हम छोंक देंगे तो यहां पर हमने खड़े में मसाले डालने स्टार्ट कर दिये काली मेर चिलाई ची मेथी सब डाल दिया जैसे के करके जो मैंने आपको दिखाए थे स्टार्टिंग में तो इस डाल दिये हैं खड़े वाले और इन्हें थोड़ा सा चटकने देते हैं फिर उसके बाद डाल दिया है जीरा अब यह भुन जाएंगे फिर उसके बाद डालेंगे प्याज और लसुन जो हमने कट करके रखे हुए हैं इन्हें मंदा कर दिया गया इसको और अच्छे से उन डाल देते हैं हिंग को डाल देते हैं हिंग खतम हो गया तो फिर नई भी निकाल के लिए अंदर रखे थी कीचन में तो हींग डाल दिया है और अब इसके बाद डाल देंगे लसुन मैंने प्याज वाली ही प्लेट में एक तरफ को काटके रखे हुए थे लसुन पहले आछे से ब्chemical लेते हैं हिर सख्याज ऑब भीकल्ट के लिए चांडे तो यहां पर ब्लून प्रिक से द्राट्इव कर द्रशव कृण सुर्चान अधिज ञाँ कशोर्बाङर के यहां दक डूस टोलु हो जाल तक बार सुझ कलाणे तक मैंने चाम बैवन जार रखे हैं बढ जब छौंक बुन गया तो उसके बार डाल दीया है मैंने इसमें सोया बीन वाली बढ़ी जो पहले से फ्राइए करके रखे हुआ थी और टमाटर कट करके रखा हुआ था यहां पे मैंने एक वो डाल दिया है अब इसे थोड़ा सा गुमा लेते हैं फिर मसाले डाल दिया यहा लर्की है और वो पहले डाली थी वो तीखी लाल मिराच है और अब क्या है अब डाल दिया कीचन कींगे इसमें और उसके बाद डालेंगे कि दन्याई पाउडर थोड़ा सा और डाल दिया अब नमक तो यहां पे डाल दिया है नमक अब इन्हें अच्छे से कर लेंगे मिक्स और भुनने देंगे मसालो को थोड़ी देर और हल्दी नहीं डाल देंगे हम प्लाव में हल्दी नहीं डाल लेंगे और बड़ा टेश्टी बनता है आप एक बार इस तरीके से जरूर ट्राइए करना मेरे बेटे का तो यह फेज़र और अब इसमें डाल दिये आलू मैंने पहले ही काट के दो के रखके हुए थे पाने में अच्छे से कर देते हैं मिक्स मसाले भी हो गए हैं और चावल डालने और रखें तो इन अच्छे इसे मिक्स कर देते हैं फिर उसके बाद डालेंगे चावल जाल लो में भी Hey, चावल अपको दिखा था और अभी ढाल देते हैं ठोड़ी देर पहले भीगा लो तो चावल अच्छे बनते हैं प्लाव के लिए भी और सिंपल चावल बनाने हो उसके लिए भी मैं थोड़ी देर भीगा देती हूं तो चावल काफी अच्छे बनते हैं यहां पर डाल दी अभी चावल तो चावल अच्छे से मिक्स कर देते हैं और सारे मसाल अभी ने कर देते हैं mix और याँ पे अच्छे सी mix हो गया और उसके बाद जीतना पानी जैसे डालना है तो मैं तो कुकर में चावल से एक उंगल उपर रखते हूं जैसे चावल होते हैं तो इसे इतना एक इन आ उपर जैसे रख लेती हूं तो तो why आइडिया अता है या सेभी डालो एक कटोरी चावल है तो दो प्लाव तो बन के हो गया था तेयार एनम्किन चावल जो भी बोलो अप तो कटोर्य नी काल और सबके प्लेट थाली में लेके आ चुकी हूं और यहां पर कुकर खोल दिया है तो यहां पर मारा प्लाव बन के हो गया है तैयार तो चलो अभी खा लेते हैं फिर उसके बाद होताएंगे आपको कैसा बना तो निकाल लेते हैं गरम गरम नहीं तो फिर ठंडा हो जाएगा और अभी सब का निकाल देते हूं मैं बर्तन भी ले आई हूं और धाई में विड नमक जीरा डाल लिया है और फिर मैंने वीडियो नहीं बनाया था थोड़ी देर पानी में खटा लग दिया था ना चावल के में फिर मैंने डक्कन लगा दिया था और एक सिट्टी आने तक छोड़ दिया था एक सिट्टे में ही हमारा प्लाव बनके हो गया था तयार और खाते हुए कि हमने वीडियो नहीं बनाई थी क्योंकि सब ली लोग इखटा बैटके खा रहे थे चाचा का लड़का भी था वाइप भी चाचा की लड़की यह सब लोग थे शाम के टाइम का काम है तो वह बोले हम भी खाएंगे बना रहे थे बुल क्या बना रहे बुले प्लाव बोले तो हम भी यहीं खाएंगे तो इसलिए हम सारे लोग बैठके खा रहे थे तो खाते हुए का वीडियो नहीं बनाया मैंने एक बारी बना था तो उसमें कुकर दिखा दिया था बन वोग यहीं तक मिलेंगे एक अच्छे से वोग के साथ तर तक के लिए बाई बाई एंड टेक केर मिलेंगे एक अच्छे से वोग के साथ